समस्त महिला भागवत कथा आयुजन समीती की तत्वा अधान में राम नगर प्रगती कलब के पास शीमत भागवत ग्यान्यागी सप्ता का आयुजन किया जा रहा है इस साथ दिवसी भक्ती माय जन में आचारेशी रास्ती संत शद्दे राजिव नयन जी महराज ने पांचवे दिन अपने शिमुक से शद्धालों को ग्यान कर रस्पान कराया आये देखते हैं शीमत भागवत ग्यान्यागी सप्ता की खास शलकियां और चोटी के हिले से फूल गिर रहते रास्ते में तो भागवत में लिखा पति सिठाचत मालने वरशा गोपियों के चोटियों से जो रास्ते में पुष्पों की बारिस होती जा रही थी ऐसा अगभुत द्रश्यता मारा यह गोपियां कहा जा रही है बोले नंदा लयम नंद के घर जा रही है अच्छे अकेली जा रही थी ने सब लया सबके साथ जा रही बारती महिला अकेली नहीं जा आज बालियों की मैं नहीं कह रहा है जाने के लिए हमको सबको तैयार होके जाना है तो शारी गोपियां शंगार करके तैयार होने लगी और भागवत में लिखा गोप्याहा समरिश्टमण उंगल निश्क गण खिलगुत जीत्रा वारा पतिशिका शुत्रमा लेवाज्टमण उंगल नंदालयं समलया गजतल निश्टमण उंगल नालोल उंगल खिलगुत झालोल उंगल निश्टमण उंगल नही सिरे टोपियां वालोल निश्टमण उंगल निश्टमण उंगल खिलगुत